Hello everyone, welcome to all of you. File इस वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे Bihar state power holding JE electrical vacancy update के ऊपर, जो कि 2018 में वैकेंसी निकल के आई थी, उसके बारे में हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। आखिर ये 2018 की यहाँ पे कवर करने की क्यों यहाँ पे बात है, तो यहाँ पे देखिए जो भी syllabus है, syllabus तो यहाँ पे पैटर्न लगभग वही होने वाला है और इसका एग्जाम भी लगभग अगले लगभग दिसंबर तक या 2022 में आपका चांसेज है कि आपकी वैकेंसी निकल के आए। आ चूँकि 2018 के बाद कोई भी इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी निकल के नहीं आई है, ऐसे में लगभग तीन वर्ष कंप्लीट हो गए हैं और अभी तक इसके माध्यम से वैकेंसी नहीं आई है। उम्मीद है कि आपका लास्ट 2021 या 22 फर्स्ट में ही आपका वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे ज़रूरी है कि syllabus क्या होने वाला है, पैटर्न क्या होने वाला है। यदि अभी से आप लोग इस पर फोकस करते हैं तो निश्चित ही आपका यहाँ पे सफलता ज़रूर मिलेगी। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की अच्छी बात है कि यहाँ पे लगभग अच्छे खासे पोस्ट निकल के आते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिकल यहाँ पे डिपार्टमेंट है तो इस कारण से यहाँ पे सिविल से ज़्यादा यहाँ पे पोस्ट इलेक्ट्रिकल का निकल के आती है। सिविल के बारे में भी यहाँ मैंने यहाँ पे कवर कर चुका है और डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से आप लोग उसको चेक कर सकते हो कि क्या उसका syllabus होने वाला है, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, कितने नंबर ऑफ सीट निकल के आते हैं उन सभी के बारे में। तो यहाँ पे 400 सीट है, लगभग यहाँ पे पाँच सौ छः सौ के आसपास सीट एवरेज आते रहते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। जो भी इलेक्ट्रिकल वाले हैं उसके लिए यहाँ पे बिहार में इसी जो यही जो Bihar state power holding limited है, इसमें ही सबसे ज़्यादा यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलता है। अब देखिए ये बिहार गवर्नमेंट के अंडर में चलता है, तो इसमें जो भी यहाँ पे बेनिफिट दिया जाता है, जो भी गवर्नमेंट बिहार की जो रूल्स रेगुलेशन है उसको यहाँ पे फॉलो किया जाता है और उसी कारण से यहाँ पे महिलाओं को भी सेम आरक्षण जो बिहार में जो आरक्षण चलती है सेम यहाँ पे दी जाती है। तो इसमें यहाँ पे आपको घबराने की कोई दिक्कत नहीं है। ये पूरा जो है कि बिहार स्टेट पावर होल्डिंग जो है कि बिहार के अंडर ही, ए, बिहार गवर्नमेंट के अंडर ही वर्क करती है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पेमेंट भी सेम देती है, जो बिहार गवर्नमेंट की जो सैलरी है वही आपको जो इसमें भी दिया जाता है। यही दिक्कत है कि इसमें आपको एग्ज़ाम करा कर ली जाती है, तो इसमें कोई दिक्कत इसमें बात नहीं है। जो भी जिनका भी अच्छे से प्रिपरेशन होगा उनका निश्चित ही सफलता होगी। और बात कर ले तो सीबीटी के माध्यम से यहाँ पे एग्ज़ाम होती है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे आपको होने वाला है। अब देखिए अपीयरिंग कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं और ख़ास करके यहाँ पे जो थ्री ईयर से डिप्लोमा वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो बीटेक वाले हैं यहाँ पे अलाउ नहीं होते हैं, तो यहाँ पे बीटेक के बारे में नहीं दिया गया है। हालांकि यहाँ पे थ्री वर्ष यहाँ पे और डिप्लोमा मंगाया गया है, तो डिप्लोमा होल्डर्स यहाँ पे एलिजिबल होंगे। एंड प्रोविजन पीरियड यहाँ पे थ्री इयर्स यहाँ पे बता रहा है। तो देखिए प्रथम जो आपका जो यहाँ पे बहाली होगी उसके बाद वन ईयर यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे after completion of one year probation period from the date of appointment या कॉन्सेंट्रेट पे, तो आपका जो है कि आफ्टर वन ईयर के बाद यहाँ पे पच्चीस हज़ार जो यहाँ पे आपको देख दिखाई दे रहा है पच्चीस हज़ार नौ से, तो ये ट्रेनिंग पीरियड में इनिशियल और लगभग पच्चीस से छब्बीस सत्ताईस हज़ार इससे आपको मिलेगा, लगभग सत्ताईस से तीस के आसपास आपको इस तरीके से मिल जाएगा। अब देखिए जैसे ही आपको ट्रेनिंग कंप्लीट होगी उसके बाद पे स्केल आपका डायरेक्ट सैंतालीस हज़ार छः सौ है, तो आपका लगभग पचास प्लस यहाँ पे पचपन के आसपास आपका सैलरी चला जाएगा। आ, तो जो भी अलाउंस है अलाउंस को मिला ले तो लगभग चौवन पचपन हज़ार आपको चला जाएगा। और इन हैंड आपको तो यहाँ पे सैंतालीस हज़ार छः सौ आफ्टर ट्रेनिंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। After completion of one year provision period, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब जो देखिए जो भी कैंडिडेट है एज लिमिट की बात कर ले तो 18 आपको मिनिमम एज होना चाहिए, मैक्सिमम 37 है। और जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एस सी एस टी से 42 है, ई बी सी के 40 और बी सी और बी सी महिलाओं को भी यहाँ पे 40 साल यहाँ पे। देखिए महिलाओं चाहे आप यू आर से यानी कि जनरल की महिला हो या किसी भी कैंडिडेट की महिलाएं हैं, यहाँ पे आपको 40 मिलने वाला है। और एस सी एस टी की महिलाएं हैं तो ऑटोमेटिक सा यहाँ पे 42 होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लेते हैं रिजर्वेशन आपको यहाँ पे देख पा रहे हो सभी जो है कि फॉलो होंगे गवर्नमेंट ऑफ बिहार की तरफ से, जो भी गवर्नमेंट है उसके तरफ से यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। गवर्नमेंट जो भी बिहार के मैंने पहले बता चुका हूँ। फ़ी अच्छी खासी यहाँ पे ली जाती है तो इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि यहाँ पे सीबीटी जो है कि एग्ज़ाम कराई जाती है तो सीबीटी में थोड़ा एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में खर्च लगते हैं, जिस कारण से यहाँ पे अच्छे खासे यहाँ पे आपसे पे आपको फ़ी एप्लीकेशन फ़ी के रूप में मांगा जाता है। हाँ, लेकिन यही S C S T candidate को यहाँ पे काफ़ी छूट दी जाती है, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो तीन सौ पचहत्तर है, दिव्यांग के लिए भी तीन सौ पचहत्तर है, तो आपको इसको खास ख्याल रखना है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर ले तो वही सीबीटी है जो यहाँ पे दिया गया है, इसमें देख सकते हो डेमो आपको दिया जाएगा आफ्टर जो फॉर्म जैसे ही दो हज़ार इक्कीस बाईस वाला आएगा और फॉर्म फिलअप करने के बाद एग्जाम से पहले आपको इसी वेबसाइट पे डेमो दिया जाएगा, तो आप लोग डेमो भी कर सकते हो। उसके बाद आपका यहाँ पे फाइनली डेमो के बाद आप लोग इसको सीबीटी में पार्टिसिपेट ले सकते हैं। यह ये डेमो इसलिए दिया जाता है कि आप फिर किस तरीके से यहाँ पे प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्न का जो है कि यहाँ पे लेवल दिया जाता है और उसी अनुरूप यहाँ पे जाकर आपको सीबीटी में कोई दिक्कत नहीं हो, इसलिए यहाँ पे डेमो रखा जाता है। अब देखिए क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे फोर्टी मार्क्स यहाँ पे अनरिजर्व यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए, एंड बीसी के लिए फोर्टी थर्टी फोर, ईबीसी के लिए thirty two, S C S T female के लिए यहाँ पे थर्टी टू यहाँ पे रखा गया, बीसी के लिए यहाँ पे सॉरी थर्टी फोर है और ईबीसी के लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं EBC and thirty two for S C S T. हाँ, तो इसका आपका ध्यान रखना है।
सॉरी मैं गलत बता दिया। देखिए यू आर की यहाँ पे थर्टी सिक्स, सॉरी फोर्टी और थर्टी सिक्स यहाँ पे बी सी का है और थर्टी फोर यहाँ पे ई बी सी का है, ठीक है। और बत्तीस यहाँ पे आपको S C S T candidate और फीमेल कैंडिडेट के लिए है, तो आपको इसको ध्यान रखना है। आप लोग पढ़ सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए सिलेबस जो है कि आप for post junior in the attach for C B T two. अब यहाँ पे सिलेबस आपको यहाँ पे दिया गया है, आप लोग इसको यहाँ पे देख पा रहे हो। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का भी यहाँ पे डेट है, तो आपको यहाँ पे देखना जरूरी नहीं है। यहाँ पे आप आएंगे तो सिलेबस आपको नीचे दिया गया है, सिलेबस देख लेते हैं। हाँ, तो ये रहा आपका सिलेबस टेंथ लेवल तक। तो आपका जनरल नॉलेज यहाँ पे देख पा रहे हो पूछा जाएगा, जो भी यहाँ पे science tech, polity, geography, history, current affairs and tenth level तक यहाँ पे रीजनिंग पूछा जाएगा। English, general English tenth name tenth तक यहाँ पे सिलेबस है, जो कि synonyms, antonyms, idioms and phrases आपको पूछा जाएगा। हिंदी ग्रामर से भी पूछा जाएगा, तो जो भी आ, या इसमें भी हिंदी ग्रामर में पर्यायवाची, विलोम, जो भी फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि रिक्त स्थान पूर्ति करे, मुहावरे, ये सब पूछे जाएंगे। अब यहाँ पे जो कंप्यूटर का यहाँ पे बेसिक नॉलेज आपसे पूछा जाएगा, तो यहाँ पे कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज का सिलेबस दिया गया है, इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। स्क्रीनशॉट भी आप लोग इसको ले सकते हैं। टेक्निकल पेपर के आप लोग देख पा रहे हो डिप्लोमा इन फाइनल ईयर यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा। जो भी डिप्लोमा फाइनल ईयर में आपका जो सिलेबस रखा गया है उसको यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे सिलेबस में रखा गया है और फाइनल ईयर से ही आपसे पेपर से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसको भी आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब देखिए कितना मार्क्स का एग्जाम होगा ये यहाँ पे दिया नहीं गया है, और आप लोग डेमो करेंगे तो उसमें सब कुछ क्लियर होगा। अन्यथा जो पिछली ईयर जो क्वेश्चन पेपर है आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं, मार्केट में अवेलेबल होते हैं, आप लोग उसको लेकर प्रैक्टिस सेट कर सकते हैं। थैंक यू. जो भी अपडेट होगा मैं आगे अपडेट देता रहूँगा। तो फाइनली आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बने रहे। Thank you.